नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। आज है इकतीस अक्टूबर, दिन मंगलवार। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। बोर्ड परीक्षा के पहले होगा centup परीक्षार्थियों का मिलान। Bihar में इस दिन से होगी धान की खरीद। Bihar शिक्षक नियुक्ति पत्र वितरण समारोह को लेकर तैयारियां शुरू। नवंबर में इतने दिनों तक बंद रहने वाले हैं बैंक। सुनील गावस्कर ने इस भारतीय गेंदबाज की कपिल देव से की तुलना। अब चलिए बढ़ते हैं Bihar के अब तक की 25 बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। MP में Community Health Officer के 980 पदों पर निकली भर्ती। National health mission Madhya Pradesh की ओर से Community Health Officer के 980 पदों पर भर्ती निकाली गई है। ऐसे में वो लोग जो इसके लिए आवेदन करना चाहते हैं वह एनएचएम MP की ऑफिशियल वेबसाइट nhmmp.gov.in पर जाकर ऑनलाइन तरीके से अपना आवेदन कर सकते हैं। बता दें कि आवेदन करने की अंतिम तारीख 16 नवंबर 2023 तक निर्धारित की गई है। इसके लिए अगर शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो उम्मीदवार को बीएससी नर्सिंग या पोस्ट बेसिक बीएससी नर्सिंग या जीएनएम या बीएएमएस उत्तीर्ण होना अनिवार्य है और इसके साथ ही 1 सितंबर 2023 की स्थिति में वैध एवं जीवित पंजीयन होना चाहिए। इस भर्ती से जुड़ी अधिक जानकारी के लिए अभ्यर्थी जारी किए गए अधिसूचना को देख सकते हैं। बोर्ड परीक्षा के पहले होगा centup परीक्षार्थियों का मिलान। Bihar बोर्ड की ओर से centup परीक्षा में शामिल छात्र छात्राओं के स्कूल और नाम का मिलान करने के लिए तैयारियां शुरू कर दी गई है। बता दें कि राज्य के सभी जिला शिक्षा कार्यालय को परीक्षार्थियों की सूची बोर्ड को देनी है, जिसके बाद बोर्ड के द्वारा जिला और स्कूलवार छात्रों का मिलान किया जाएगा। ऐसे में वो छात्र ही केवल परीक्षा में शामिल हो पाएंगे जिनकी उपस्थिति कक्षा में कम से कम पचहत्तर प्रतिशत होगी। ऐसे में बोर्ड की ओर से डीईओ को यह भी निर्देश दिया गया है कि वैसे छात्र जो परीक्षा में शामिल होते हैं लेकिन उनकी उपस्थिति पचहत्तर प्रतिशत नहीं है तो उन छात्रों के ऊपर कार्रवाई की जाए। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि centup परीक्षा की शुरुआत बीते दिन यानी कि 30 अक्टूबर से हो चुकी है, जो कि 6 नवंबर तक चलेगी। Bihari Pehchan में आज हम बात करेंगे Manisha Rani के बारे में। Manisha Rani Bihar के munger में जन्मी एक भारतीय सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर, यूट्यूबर और डांसर है, जो कि सोशल मीडिया पर साझा किए जाने वाले मनोरंजक वीडियो के लिए जानी जाती हैं। बता दें कि Manisha Rani को बचपन से ही अभिनय में बहुत दिलचस्पी थी। ऐसे में वो अपने सपने को पूरा करने के लिए अपने गांव से कोलकाता पहुंची। Manisha Rani ने वर्ष 2015 में TV show dance India dance के सीजन 5 में भी हिस्सा लिया, लेकिन वो ऑडिशन राउंड में बाहर हो गई। इसके बावजूद भी उन्होंने हार नहीं मानी और अपनी कोशिश जारी रखी। Manisha Rani को द कपिल शर्मा शो के एक एपिसोड में भी देखा गया है। इसके बाद वर्ष 2019 में उन्हें टीवी सीरियल गुड़िया हमारी सबसे भारी में एपिसोडिक भूमिका निभाकर टेलीविजन में शुरुआत करने का मौका प्राप्त हुआ। 2023 में Manisha Rani ने अभिनेता सलमान खान द्वारा होस्ट किए जा रहे TV show Bigg Boss OTT season 2 में भाग लिया, जिसमें वो टॉप 3 में अपने दोस्त अभिषेक मल्हान और एलविश यादव के साथ रहीं और शो की दूसरी रनर अप बनी। बिग बॉस में Manisha Rani की पर्सनालिटी से ऑडियंस के साथ साथ सलमान खान समेत कई सेलिब्रिटीज भी इम्प्रेस हुए।
बता दें कि वर्ष 2022 में मनीषा रानी को रेडियो अड्डा एक्सेलेंस अवार्ड्स में प्रतिष्ठित बेस्ट इन्फ्लुएंसर एंड एंटरटेनर पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया। मनीषा को दुबई में आयोजित आईफा अवार्ड्स में भी जाने का मौका मिला। यहाँ बनी है भगवान बुद्ध की विश्व की सबसे लंबी प्रतिमा, पर्यटक इस दिन से करेंगे दीदार। Bihar के बोधगया में बुद्धा इंटरनेशनल वेलफेयर मिशन के द्वारा फाइबर ग्लास का इस्तेमाल कर 100 फीट लंबी, 30 फीट ऊंची और 24 फीट चौड़ी विश्व की सबसे लंबी भगवान बुद्ध की प्रतिमा बनाकर तैयार कर दी गई है। बता दें कि इस मूर्ति का निर्माण कोलकाता के प्रसिद्ध मूर्तिकारों के द्वारा किया गया है, जो कि महापरिनिर्वाण मुद्रा यानी कि शयन मुद्रा में है। बता दें कि इस मूर्ति का अनावरण बौद्ध धर्म गुरुओं के द्वारा तीन दिसंबर को किया जाएगा, जिसके बाद इस मूर्ति को पर्यटक भी दीदार कर पाएंगे। मालूम हो कि इस मूर्ति निर्माण में एक टन से ज्यादा फाइबर ग्लास का इस्तेमाल किया गया है। वहीं प्रतिमा का स्ट्रक्चर लोहे और स्टील से तैयार किया गया है। भगवान बुद्ध की एक गोल्डन रंग की मूर्ति पर्यटकों को काफी अच्छे लगने वाली है। भगवान के इस प्रतिमा में दाहिने हाथ पर उनका सिर टिका हुआ है, चेहरे पर शांत भाव और हल्के से मुस्कुराते नजर आ रहे। Bihar में अब फटाफट पूरी होगी NHAI और Railway की परियोजनाएं। Bihar में NHAI और Railway की परियोजनाएं जल्द से जल्द पूरी की जा सके, इसको लेकर राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग के द्वारा बीते दिन हुए बैठक में जमीन संबंधी बाधाओं को जल्द से जल्द दूर करने का निर्देश दिया गया है। इस बारे में बीते दिन विभाग के अपर मुख्य सचिव ब्रजेश मेहरोत्रा के द्वारा जिला अर्जन पदाधिकारियों से कहा गया कि वे अन्य विभागों से बातचीत कर सभी बाधाओं को दूर करने का काम करें। इसके साथ ही अपर मुख्य सचिव ने patna जिले के दानापुर बीटा एलिवेटेड और नॉन नॉन एलिवेटेड सेक्शन में भुगतान की रफ्तार तेज करने का निर्देश दिया। मालूम हो कि इस बैठक में यह जानकारी निकलकर सामने आई है कि भारत माला परियोजना के तहत दो सौ सत्ताईस जे पैकेज एक के सेक्शन एक और दो madhubani जिले में आवंटित एक सौ छिहत्तर करोड़ में से मात्र सत्तर करोड़ की राशि ही वितरित हुई है। बेनीपट्टी और कलुआही अंचलों में भूमि स्वामित्व प्रमाण पत्र नहीं बन पा रहा। रैयतों के बाहर रहने के कारण लोग आवेदन नहीं दे पा रहे हैं। पूजा के दौरान उनके घर आने पर भुगतान में तेजी आने की संभावना है। Bihar के सभी कोचिंग संस्थान में पढ़ने वाले छात्रों का होगा सामाजिक सर्वेक्षण। राज्य में मौजूद सभी कोचिंग संस्थानों को पंजीकरण कर आचार संहिता के दायरे में लाने के लिए Bihar सरकार के शिक्षा विभाग के द्वारा राज्य के सभी जिलों से कोचिंग संस्थानों का डाटा एकत्र कर लिया गया है, जिससे यह जानकारी निकलकर सामने आई है कि राज्य में कुल बारह हजार नौ सौ छब्बीस कोचिंग संस्थान हैं, जिसमें दस लाख से अधिक छात्र छात्रा पढ़ रहे हैं। बता दें कि मीडिया में चल रही खबरों के अनुसार Bihar कोचिंग संस्थान अधिनियम दो हज़ार दस की धारा नौ के तहत कोचिंग संस्थान नियमावली दो हज़ार तेईस लागू करने से पहले इसमें कई प्रावधान किए जाएंगे, जिसके तहत सबसे पहले कोचिंग संस्थानों में पढ़ने वाले छात्र छात्राओं का सामाजिक सर्वेक्षण करवाया जाएगा। इसके साथ ही नामांकन शुल्क के नाम पर गड़बड़ी करने वाले कोचिंग संस्थान के बारे में शिकायत मिलने पर एसडीओ द्वारा जांच कराई जाएगी। वहीं कोचिंग संस्थानों में जगह की क्षमता और सुविधाओं का आकलन होगा। राज्य सरकार को राजस्व का चूना लगाने वाले कोचिंग संस्थान पर आर्थिक अपराध के तहत प्राथमिकी दर्ज होगी। जो कोचिंग संस्थान राज्य में पैसा कमाकर अन्य राज्यों में निवेश कर रहे हैं, उनकी भी जाँच कराई जाएगी।
त्योहार स्पेशल के रूप में पहली बार नई दिल्ली से पटना के बीच चलेगी Vande Bharat. त्योहारों में यात्रियों की भीड़ को देखते हुए Railway की ओर से कई सुविधाएं मुहैया कराई जा रही हैं। इसी कड़ी में अब यात्रियों के लिए पहली बार Railway की ओर से Vande Bharat ट्रेन का परिचालन त्योहार स्पेशल ट्रेन के रूप में किया जाना है। बता दें कि Vande Bharat ट्रेन का परिचालन नई दिल्ली से पटना के बीच चलने वाली है, जो तीन फेरे लगाएगी। बता दें कि Vande Bharat ट्रेन नई दिल्ली से पटना के लिए ग्यारह, चौदह और सोलह नवंबर दो हज़ार तेईस को रवाना होगी। वहीं अगले दिन यह ट्रेन पटना से दिल्ली के लिए वापसी करेगी। इस दौरान Vande Bharat ट्रेन का ठहराव दोनों दिशा में चिपियाना, कानपुर सेंट्रल, प्रयागराज, muzaffarpur, पंडित दीनदयाल उपाध्याय जंक्शन, बक्सर और आरा रेलवे स्टेशन पर रहेगा। इस ट्रेन की एवरेज स्पीड छियासी दशमलव चार तीन किलोमीटर प्रति घंटा रहेगी। वहीं इसके अलावा Railway की ओर से अतिरिक्त बावन जोड़ी और स्पेशल ट्रेन के परिचालन का निर्णय लिया गया है। इसके अलावा आने वाले दिनों में यात्रियों की भीड़ को देखते हुए और भी स्पेशल ट्रेनों के परिचालन का निर्णय लिया जाएगा। Bihar में इस दिन से होगी धान की खरीद। एक नवंबर से उत्तर Bihar में तो वहीं पंद्रह नवंबर से दक्षिण Bihar में धान की खरीद की शुरुआत होने वाली है। ऐसे में जिला स्तर पर इसकी जवाबदेही जिलाधिकारियों को दी गई है और वहीं इसके साथ ही नोडल अधिकारी भी तैनात किए गए हैं। इस बारे में Bihar सरकार के खाद्य सचिव विनय कुमार के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया कि इस बार सरकार की ओर से पैंतालीस लाख टन धान खरीद का लक्ष्य रखा गया है। इसके लिए पंचायत स्तर पर जागरूकता अभियान चलाने का भी जिलों को निर्देश दिया गया है। मालूम हो कि इस बार किसानों को प्रति क्विंटल दो हजार एक सौ तिरासी रुपए की दर से किसानों को भुगतान किया जाएगा। वहीं ए ग्रेड धान के लिए दो हजार दो सौ तीन रुपए प्रति क्विंटल मूल्य दिया जाएगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि सरकार की ओर से धान बेचने वाले किसानों को अड़तालीस घंटे के अंदर राशि भुगतान सुनिश्चित करने का आदेश सभी जिलाधिकारी को दिया गया है। इसके साथ ही जिलाधिकारियों का यह भी दायित्व होगा कि अधिकतम चौबीस घंटे के अंदर किसान का सत्यापन हो जाए। बढ़ गई बत्तीसवीं Bihar न्यायिक सेवा मुख्य परीक्षा में आवेदन की तारीख। वैसे अभ्यर्थी जो बत्तीसवीं Bihar न्यायिक सेवा की प्रीलिम्स परीक्षा पास कर चुके हैं और अब मुख्य परीक्षा में शामिल होने वाले हैं, तो यह खबर उनके लिए है। बता दें कि अगर आप भी उन अभ्यर्थियों में से हैं जो इस परीक्षा में शामिल होने के लिए पच्चीस October दो हज़ार तेईस तक आवेदन नहीं कर पाए थे, तो आपके पास आवेदन करने का अंतिम मौका है। ऐसे अभ्यर्थी अब लेट फीस के साथ आज यानी कि इकतीस October से दो नवंबर दो हज़ार तेईस तक अपना आवेदन कर सकते हैं। आवेदन करने के लिए अभ्यर्थियों को आधिकारिक website B P S C dot B I H dot N I C dot in पर जाना होगा। मालूम हो कि बत्तीसवीं Bihar न्यायिक सेवा के प्रीलिम्स परीक्षा के रिजल्ट के अनुसार मुख्य परीक्षा में शामिल होने के लिए कुल एक हजार छह सौ पचहत्तर अभ्यर्थी पास हुए हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि बत्तीसवीं Bihar न्यायिक सेवा मुख्य परीक्षा का आयोजन पच्चीस नवंबर से होगा, जो कि उनतीस नवंबर दो हजार तेईस तक चलेगा। इस परीक्षा के जरिए कुल एक सौ चौवन पदों को भरा जाना है। Bihar पर्यटन में आज हम बात करेंगे वानावर के बारे में। वानावर गुफाएं jehanabad से पच्चीस किलोमीटर की दूरी पर मखंडपुर के पास पहाड़ी इलाके में स्थित है। इन प्राचीन रॉक कट बौद्ध कक्षों की तारीख तीसरी शताब्दी एडी है और इन्हें आजीवनी संप्रदाय की उत्पत्ति के स्थान के रूप में प्रसिद्ध है। बाबा सिद्धनाथ मंदिर, जिसे शिव मंदिर के रूप में भी जाना जाता है और मूल रूप से सिद्धेश्वरनाथ मंदिर के रूप में जाना जाता है, बराबर पहाड़ियों की सीमा में सबसे ऊंची चोटियों में से एक में स्थित है।
मंदिर सातवीं सदी एडी में गुप्ता काल के दौरान बनाया गया था। स्थानीय किंवदंतियों ने मंदिर का निर्माण बाना राजा को दिया। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि वानावर पहाड़ भारतवर्ष के पुरातन ऐतिहासिक पर्वतों में से एक है। 1200 फुट ऊंचे वानावर पर्वत को मगध का हिमालय भी कहा जाता है। यहाँ सात अद्भुत गुफाएं भी बनी हुई हैं, जिनमें से चार गुफाएं वानावर पहाड़ और तीन गुफाएं नागार्जुन पहाड़ है। मालूम हो कि भारत में पहाड़ों को काटकर बनाई गई ये सबसे प्राचीन गुफाएं हैं। इनमें से अधिकांश गुफाओं का संबंध मौर्य काल से है और कुछ में अशोक के शिलालेख को देखा जा सकता है। नवंबर में इतने दिनों तक बंद रहने वाला है बैंक। अगर आप भी नवंबर महीने में बैंक से जुड़ा कोई काम करने की सोच रहे हैं तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि बैंक जाने से पहले आप ये जरूर जान लें कि नवंबर महीने में कितने दिन बैंक बंद रहने वाले हैं। बता दें कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के द्वारा जारी किए गए हॉलिडे लिस्ट के अनुसार नवंबर में कुल पंद्रह दिन बैंक बंद रहने वाले हैं। लेकिन अगर हम Bihar की बात करें तो यहाँ कुल आठ दिन बैंक बंद रहेंगे, जिसमें पांच नवंबर को रविवार की छुट्टी की वजह से बैंक बंद रहने वाला है, जिसके बाद ग्यारह नवंबर और बारह नवंबर को दूसरा शनिवार और रविवार की वजह से बैंक बंद रहने वाला। उन्नीस नवंबर और बीस नवंबर को रविवार और छठ को लेकर बैंक बंद रहेंगे। इसके बाद पच्चीस नवंबर, छब्बीस नवंबर और सत्ताईस नवंबर दो हज़ार तेईस को चौथा शनिवार, रविवार और गुरु नानक जयंती और कार्तिक पूर्णिमा के अवसर पर बैंक बंद रहने वाले हैं। हालांकि बैंक इन छुट्टियों के दौरान आप नेट बैंकिंग, मोबाइल बैंकिंग या यूपीआई जैसी सेवाओं का उपयोग कर सकते हैं। आज Sardar Patel की जयंती पर मेरा युवा भारत संगठन की रखी जाएगी नींव, इंदिरा गांधी को दी श्रद्धांजलि। आज यानी कि इकतीस अक्टूबर को लौह पुरुष सरदार वल्लभ भाई पटेल की जयंती पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा मेरा युवा भारत नामक एक संगठन की नींव रखी जाएगी। बता दें कि इस संगठन के तहत भारत के युवाओं को राष्ट्र निर्माण से जुड़े विभिन्न आयोजनों में सक्रिय भूमिका निभाने का अवसर मिलेगा। मालूम हो कि आज दिल्ली में कर्तव्य पथ पर बहुत ही विशेष कार्यक्रम आयोजन किया जाएगा। बता दें कि आज के दिन न केवल अमृत कलश यात्रा बल्कि पिछले ढाई साल से चल रहे आजादी के अमृत महोत्सव का भी समापन होगा। पीएम मोदी के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार देश भर से आई मिट्टी को एक विशाल भारत कलश में रखा जाएगा और साथ ही दिल्ली में अमृत वाटिका बनाई जाएगी। आज रन फॉर यूनिटी यानी एकता की दौड़ का भी आयोजन किया जाएगा। इसके साथ ही आज देश के पूर्व प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी की पुण्यतिथि भी है। ऐसे में इसको ध्यान में रखते हुए पीएम मोदी की ओर से श्रद्धांजलि भी अर्पित की गई है। Bihar शिक्षक नियुक्ति पत्र वितरण समारोह को लेकर तैयारियां शुरू। दो नवंबर को Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा Bihar की राजधानी patna के गांधी मैदान में नवनियुक्त शिक्षकों को नियुक्ति पत्र बांटा जाएगा। ऐसे में इसको लेकर गांधी मैदान में एक बहुत बड़े कार्यक्रम का आयोजन होने वाला है, जिसकी तैयारियां जोरों शोरों से चल रही है। बता दें कि इस कार्यक्रम को लेकर गांधी मैदान में मुख्य मंच के सामने वाटरप्रूफ तीन टेंट का निर्माण किया जा रहा, जिसमें से बीच का टेंट उनतालीस हजार वर्ग फीट और साइड से दोनों ओर के टेंट तीस तीस हजार वर्ग फीट के हैं। इसके अलावा गांधी मैदान में लोहे और बांस से बैरिकेडिंग की जा रही है। वहीं तीनों टेंटों के बीच सुरक्षा घेरा भी रहेगा। बता दें कि कार्यक्रम के दौरान Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा मंच से सभी को संबोधित भी किया जाएगा। वहीं इस मौके पर उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव, शिक्षा मंत्री प्रोफेसर चंद्रशेखर समेत कई गणमान्य लोग मौजूद रहेंगे।
अगले पांच दिनों तक राज्य के औसत तापमान में विशेष कमी के आसार नहीं। Bihar के मौसम में बदलाव का दौर शुरू हो गया है। पारा गिरने से सुबह और शाम में लोगों को ठंड का एहसास होने लगा है। हालांकि दोपहर के समय लोगों को हल्की गर्मी का सामना करना पड़ रहा। मौसम विभाग के अनुसार अगले पांच दिनों तक राज्य के औसत तापमान में विशेष कमी के आसार नहीं है। वहीं अधिकतम तापमान में उतार चढ़ाव की स्थिति रहेगी। बता दें कि मौसम विभाग के पूर्वानुमान के अनुसार आज यानी कि इकतीस अक्टूबर को अधिकतम तापमान बत्तीस और न्यूनतम तापमान छब्बीस डिग्री तक रह सकता है। वहीं इसके बाद एक नवंबर से चार नवंबर तक भी मौसम लगभग इसी तरह का बना रहेगा। मौसम विभाग के अनुसार अगले चौबीस घंटों में राज्य का मौसम शुष्क बना रहेगा। सुबह के समय प्रदेश के ज्यादातर हिस्सों में धुंध छाए रहने की संभावना है और साथ ही हिमालय की तलहटी में कुछ स्थानों पर हल्के स्तर का कुहासा छाए रहने की संभावना है। कॉलेज में पढ़ रही अल्पसंख्यक लड़कियों को सेल्फ डिफेंस की ट्रेनिंग देगी सरकार। Bihar की बेटी अब मनचलों को खुद सबक सिखा सके, इसको लेकर Bihar सरकार की ओर से कॉलेज में पढ़ने वाले अल्पसंख्यक छात्राओं को Bihar के दरभंगा में तीन और पाँच नवंबर को ट्रेनिंग कैंप लगवाकर सेल्फ डिफेंस की ट्रेनिंग देने वाली है। बता दें कि इस ट्रेनिंग सेशन में सरकारी कॉलेज की कुल दो सौ तीस ग्रेजुएट और पोस्ट ग्रेजुएट छात्रा शामिल होंगी। वहीं इसके अलावा सात और नौ नवंबर को katihar में भी सेल्फ डिफेंस की ट्रेनिंग दी जाएगी, जिसमें कुल पचास छात्रा शामिल होंगी। इस बारे में राज्य के खेल शारीरिक शिक्षा के प्रमुख शशांक सिंह के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया है कि यह सेल्फ डिफेंस ट्रेनिंग Bihar के अल्पसंख्यक कल्याण विभाग द्वारा आयोजित करवाई जा रही, जिसमें स्किल काउंसिल, कौशल विकास और उद्यमिता मंत्रालय के तहत दिल्ली स्थित एक संगठन के द्वारा ट्रेनिंग दी जाएगी। बता दें कि सेल्फ डिफेंस की पहली ट्रेनिंग Bihar की राजधानी patna में आयोजित की गई थी। nawada में दो साइबर अपराधी हुए गिरफ्तार। इन दिनों साइबर अपराध से जुड़े मामलों में लगातार बढ़ोतरी होती जा रही है। हालांकि इन पर नकेल कसने के लिए साइबर थाना भी स्थापित किए गए हैं। इसी कड़ी में साइबर थाना पुलिस के द्वारा दो साइबर अपराधियों को गिरफ्तार किया गया है, जिसकी पहचान दिलीप कुमार और कुणाल कुमार के रूप में की गई है। वहीं अपराधियों के पास से एक लैपटॉप, आठ आधार कार्ड, विभिन्न बैंक के नौ पासबुक, आठ आधार कार्ड का फोटोकॉपी, पांच एटीएम कार्ड, दो चेकबुक, एक प्रिंटर मशीन, एक एसबीआई मिनी ब्रांच का I card, पांच पीस दक्षिण Bihar ग्रामीण बैंक का भरा हुआ निकासी पर्ची, पंद्रह ए फोर साइज का लेमिनेशन पेपर, दो बायोमेट्रिक स्कैनर डिवाइस, एक आई स्कैनर, दो सीएससी का सर्टिफिकेट, एक चार्जर तथा एक माउस बरामद किया गया। इस बारे में डीएसपी ज्योति मिश्रा के द्वारा बताया गया कि इन अपराधियों के द्वारा जुलाई महीने में एक महिला का फर्जी अंगूठा निशान बनाकर दो लाख दस हजार रुपए की निकासी कर ली गई थी, जिसके बाद महिला के द्वारा किए गए कंप्लेन के आधार पर भादवी की धारा तीन सौ उनहत्तर, चार सौ बीस एवं छियासठ, छियासठ बी, छियासठ सी, छियासठ डी तथा IT act के तहत प्राथमिकी संख्या तैंतीस बटा तेईस दर्ज कर अनुसंधान शुरू किया गया और अपराधियों की गिरफ्तारी की गई। जिन्हें कोविड हुआ था वे तीन साल तक न करें ये काम। अगर आप भी उन लोगों में से हैं जिन्हें कोरोना हुआ था तो यह खबर आपके लिए है। बता दें, केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री मनसुख मांडविया के द्वारा Indian Council of medical research की एक स्टडी का हवाला देते हुए एक बड़ा बयान दिया गया है। उन्होंने कहा कि जिस भी व्यक्ति को कोविड हुई थी उन्हें आने वाले दो से तीन सालों में कोई भी कठिन और तनावपूर्ण काम करने से बचना चाहिए। ऐसे लोगों को दो से तीन सालों में किसी तरह की कोई कठिन एक्सरसाइज भी नहीं करनी चाहिए। हाल के दिनों में ही कई ऐसी घटनाएं हुई हैं जिसके बाद जन इस पर आईसीएमआर के द्वारा स्टडी किया गया तो यह जानकारी निकलकर सामने आई। उन्होंने बताया कि गुजरात के खेड़ा में गरबा खेलते खेलते बाईस अक्टूबर को सत्रह साल का एक लड़का हार्ट अटैक का शिकार हो गया था। इस तरह की घटनाएं देखकर सभी आश्चर्य जता रहे हैं। सम्राट चौधरी का सीएम नीतीश पर हमला। Bihar बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष सम्राट चौधरी के द्वारा आए दिन Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार पर हमला बोला जाता है। इसी कड़ी में अब उन्होंने एक बार फिर से मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के लोकसभा चुनाव लड़ने की अटकलों पर बयान देते हुए तीखी प्रतिक्रिया दी है। उन्होंने कहा कि नीतीश कुमार मुखिया का चुनाव भी नहीं जीत सकते, यूपी से लोकसभा चुनाव लड़ना तो दूर की बात है। उन्होंने कहा कि मुख्यमंत्री यदि सत्ता का दुरुपयोग नहीं करे तो जमानत जब्त हो जाएगी। जो नेता ये बोल रहे थे उन्हीं को सबसे अधिक अभिमान है पदाधिकारियों पर, उनको राजनीतिक हैसियत और औकात है तो राष्ट्रपति शासन लगवाकर चुनाव करवा कर देख ले। नीतीश कुमार Bihar में मुखिया का चुनाव भी नहीं जीतेंगे, यूपी का तो छोड़ दीजिए। उन्होंने कहा कि एक साधारण कार्यकर्ता भी कमल चुनाव चिन्ह के साथ उनको हरा देगा। आंध्र प्रदेश ट्रेन हादसे पर लालू यादव ने केंद्र से पूछा सवाल। बीते रविवार की शाम को आंध्र प्रदेश के विजयनगरम में दो ट्रेनों में टक्कर होने से कई लोगों की जान चली गई तो वहीं कई लोग घायल भी हो गए। ऐसे में अब इस पर आरजेडी सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव के द्वारा इस हादसे में जान गंवाने वाले मृतकों के परिजनों के प्रति संवेदना व्यक्त करते हुए केंद्र सरकार से कुछ सवाल पूछे गए हैं। बता दें कि लालू यादव के द्वारा एक्स पर, जो कि पूर्व में ट्विटर हुआ करता था, उस पर ट्वीट कर लिखा गया है कि आंध्र प्रदेश के विजयनगरम में दो ट्रेनों की हुई भीषण टक्कर हृदय विदारक है। दुर्घटनाओं में मृतकों के परिजनों के प्रति संवेदनाएं व्यक्त करता हूं। उन्होंने कहा कि देश में लगातार हो रहे रेल हादसों की जिम्मेवारी कौन लेगा? हेडलाइन मैनेजमेंट से कितने दिन जान माल के नुकसान को छुपाएंगे? सीएजी रिपोर्ट के अनुसार Railway भारी घाटे में है। निजीकरण से इन्होंने सब तबाह कर दिया है। मुख्यमंत्री अल्पसंख्यक उद्यमी योजना के तहत इतने लाभुकों का हुआ चयन। राज्य के एक हजार दो सौ सैंतालीस लाभुकों का औपबंधिक रूप से मुख्यमंत्री अल्पसंख्यक उद्यमी योजना के तहत चयन किया गया है। कुल अट्ठाईस हजार दो सौ साठ आवेदन इस योजना के लिए दिए गए थे। कंप्यूटरकृत रैंडम तरीके से इन लाभुकों का चयन उद्योग मंत्री समीर कुमार महासेठ, अल्पसंख्यक कल्याण मंत्री मोहम्मद जमा खान सहित विभागीय अधिकारियों की मौजूदगी में किया गया। इस दौरान उद्योग मंत्री समीर कुमार महासेठ द्वारा बताया गया कि उद्यमी योजना पूरे देश में अपने आप में अनोखी और अति विशिष्ट योजना है। इसके तहत अनुदान के साथ साथ लोन भी सरकार द्वारा दिया जाता है। वर्ष दो हजार तेईस चौबीस के लिए आठ हजार नए उद्यमियों का चयन मुख्यमंत्री अनुसूचित जाति या जनजाति उद्यमी योजना, मुख्यमंत्री अति पिछड़ा वर्ग उद्यमी योजना, मुख्यमंत्री महिला उद्यमी योजना तथा मुख्यमंत्री युवा उद्यमी योजना के तहत अक्टूबर में किया गया है।
उपेंद्र कुशवाहा का सीएम नीतीश और लालू यादव पर करारा हमला। राष्ट्रीय लोक जनता दल के प्रमुख उपेंद्र कुशवाहा के द्वारा बीते दिन राष्ट्रीय लोक जनता दल अनुसूचित जाति प्रकोष्ठ के अशोक राम और संचालन राकेश राम की अध्यक्षता में आयोजित मस्तूल बारूण में दलित सम्मेलन कार्यक्रम में Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार और राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव पर जमकर हमला बोला गया। उन्होंने कहा कि दलित समाज वोट देने में सबसे आगे लेकिन लेने में पीछे रहते हैं। इसका कारण यह है कि आप अपनी शक्ति पहचान नहीं पाते, ऐसे में आपको आगे आने की जरूरत है। उन्होंने कहा कि नीतीश कुमार का राजपाट समाप्त होने जा रहा है, शिक्षा और स्वास्थ्य की स्थिति अच्छी नहीं है। इसके साथ ही उन्होंने लालू यादव पर निशाना साधते हुए कहा कि लालू यादव कहते थे कि गैया बकरियां चरती जाए, मुनिया बिटिया पढ़ती जाए, जहां अभी गैया बकरियां चर रही है लेकिन बिटिया पढ़ नहीं रही। उन्होंने कहा कि हमारा समाज बुरे हालात से गुजर रहा है, हमें बदलाव की आवश्यकता है। उन्होंने कहा कि उपेंद्र कुशवाहा की पार्टी आपके विकास के लिए तैयार है और आपके साथ खड़ी है। सुनील गावस्कर ने इस भारतीय गेंदबाज की कपिल देव से की तुलना। बीते रविवार को विश्व कप 2023 में भारत और इंग्लैंड के बीच खेले गए मुकाबले में भारत ने 100 रनों से जीत हासिल की। इसी बीच अब भारतीय टीम के पूर्व क्रिकेटर सुनील गावस्कर के द्वारा गेंदबाज मोहम्मद शमी की जमकर तारीफ की और उनकी तुलना कपिल देव से कर दी। सुनील गावस्कर के द्वारा स्टार स्पोर्ट्स से बातचीत करते हुए कहा गया कि शमी एक्सपर्ट्स की यह बातें नहीं मानते कि नेट्स में सिर्फ पंद्रह बीस गेंदें ही फेंको, क्योंकि वह जानते हैं कि एक तेज गेंदबाज के रूप में आपको अपने पैरों का ज्यादा दौड़ाना जरूरी है। जब वह बॉलिंग करते हैं और ड्रोन कैमरे के जरिए उन्हें दिखाया जाता है तो वह किसी चीते की तरह लगते हैं। वह सच में कमाल का नजारा होता है। उन्होंने कहा कि मुझे नहीं पता कि वह फिट रहने के लिए जिम जाते हैं या नहीं, लेकिन वह वही काम कर रहे हैं जैसा कपिल देव करते थे। वे भी नेट्स में सिर्फ लगातार गेंदबाजी किया करते थे। मालूम हो कि इंग्लैंड के साथ खेले गए मैच में मोहम्मद शमी ने अपने नाम कुल चार विकेट किए थे। भारत के इतिहास में आज की तारीख है कई कारणों से दर्ज। भारत के मशहूर तैराक मिहिर सेन ने उन्नीस सौ छियासठ में पनामा नहर को तैरकर पार किया। हैदराबाद में आयोजित एफ्रो एशियन हॉकी चैंपियनशिप में भारत ने दो हज़ार तीन में पाकिस्तान को तीन एक से हराकर स्वर्ण प्राप्त किया। देश में 6 से 14 वर्ष की आयु के बच्चों को गुप्त और अनिवार्य शिक्षा मुहैया कराने संबंधी विधेयक को केंद्रीय मंत्रिमंडल ने 2008 में मंजूरी दी। भारत के स्वतंत्रता संग्राम सेनानी एवं स्वतंत्र भारत के प्रथम गृह मंत्री सरदार वल्लभ पटेल का जन्म अठारह सौ पचहत्तर में हुआ। भारत के प्रसिद्ध विद्वान, समाजवादी विचारक, शिक्षा शास्त्री और देशभक्त नरेंद्र देव का जन्म अठारह सौ नवासी में हुआ। भारत के प्रथम क्रिकेटर कप्तान सी एन नायडू का जन्म अठारह सौ पंचानवे में हुआ। भारतीय वैज्ञानिक और इसरो के भूतपूर्व अध्यक्ष जी माधवन नायर का जन्म उन्नीस सौ तिरालीस में हुआ। असम के चौदहवें मुख्यमंत्री और भारत की सोलहवीं लोकसभा के सांसद सर्बानंद सोनोवाल का जन्म उन्नीस सौ बासठ में हुआ। कत्य प्रत्यगात्मा का जन्म उन्नीस सौ पच्चीस में हुआ। बंगला और हिंदी सिनेमा के प्रसिद्ध संगीतकार तथा गायक सचिन देव बर्मन का निधन उन्नीस सौ पचहत्तर में हुआ। भारत की चौथी प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी का निधन उन्नीस सौ चौरासी में हुआ। भारत की प्रसिद्ध पंजाबी एवं हिंदी लेखिका अमृता प्रीतम का निधन दो हज़ार पाँच में हुआ। आज के दिन को राष्ट्रीय एकता दिवस के रूप में भी मनाया जाता है।
वायरल खबर में आज हम बात करेंगे मुफ्त मोबाइल रिचार्ज योजना के बारे में। सोशल मीडिया पर कई सूचनाएं वायरल होती है, लेकिन सभी सच हो ये जरूरी नहीं है। इसी कड़ी में आज हम बात करेंगे मुफ्त मोबाइल रिचार्ज योजना के बारे में। दरअसल पीआईबी ने अपने ट्वीट में लिखा है कि एक व्हाट्सएप संदेश में दावा किया गया है कि केंद्र सरकार मुफ्त मोबाइल रिचार्ज योजना के तहत सभी उपयोगकर्ताओं को अट्ठाईस दिनों के लिए दो सौ उनतालीस रुपए का रिचार्ज दे रही है। पीआईबी ने अपने ट्वीट में आगे लिखा है कि दावा फर्जी है, भारत सरकार द्वारा ऐसी कोई घोषणा नहीं की गई है। इंस्टाग्राम पर मिलेगा दोस्तों के फोटो को ऐड करने का ऑप्शन। इंस्टाग्राम हमेशा से यूजर्स फ्रेंडली फीचर्स पर काम करता रहा है। कंपनी अब एक ऐसा ही नया फीचर लाने वाली है जिसमें आप अपनी फ्रेंड लिस्ट में शामिल लोगों की पोस्ट में कंटेंट जोड़ सकेंगे, जिसका मतलब है कि अगर आप अपने प्रोफाइल पर कोई पोस्ट करने वाले हैं तो उसमें अब आपको अपनी फॉलोअर्स लिस्ट में शामिल लोगों को फोटो और वीडियो सबमिट करने का ऑप्शन मिलेगा। हाल ही में मोसारी ने अपने इंस्टाग्राम चैनल पर एक पोस्ट में कहा, इंस्टाग्राम इस फीचर को जल्द ही रिलीज करने वाला है जिसमें यूजर्स अपने फॉलोअर्स को पोस्ट में वीडियो और फोटो ऐड करने का ऑप्शन दे सकेंगे। इसके लिए इंस्टाग्राम के बॉटम लेफ्ट कॉर्नर में एक बटन मिलेगा जिसको टैप करके आप इस फीचर को एक्टिव करके फॉलोअर्स को अपनी पोस्ट में ऐड ऑन कर सकते हैं। बता दें कि इंस्टाग्राम पहले से ही यूजर्स को फीड पोस्ट या रील साझा करने में सक्षम बनाकर सहयोग करने की अनुमति देता है। इसके अलावा यूजर्स दो सौ पचास लोगों तक फोटो और वीडियो को शेयर और सेव कर सकते हैं। हम प्रतिदिन आपसे पांच ऐसे जरूरी सवाल और उससे जुड़े जवाब बताएंगे जो कि बीपीएससी, Bihar पुलिस, दरोगा समेत एसएससी जैसे अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं में काम आएंगे। सवाल इतिहास, Bihar स्पेशल, विज्ञान, करंट अफेयर्स और भूगोल से रहेंगे। पूछे गए पांचों सवाल में आपने कितना सही उत्तर दिया, कृपया करके यह हमें कमेंट करके जरूर बताएं। हमारा पहला सवाल है, हाल ही में किसने गूगल का एकाधिकार खत्म करने के लिए अपना खुद का ऐप स्टोर लॉन्च किया है? Option A Google Pay, option B PhonePe, option C Paytm, option D इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी फोन पे। अगला सवाल, हाल ही में कौन वैश्विक हल्दी सम्मेलन की मेजबानी करेगा? Option A Mumbai, option B Bangalore, option C Chennai, option D Kolkata. इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए मुंबई। अगला सवाल, Bihar में पहली बार गैर कांग्रेसी सरकार के मुख्यमंत्री कौन थे? Option A Mahamaya Prasad, option B Bindeshwari Prasad Mandal, option C K B Sahay, option D Kedar Pandey. इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए महामाया प्रसाद। अगला सवाल, Bihar में ठुमरी का मुख्य केंद्र निम्न में से कहाँ है? Option A Gaya, option B Patna, option C Darbhanga, option D Nalanda. इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए गया। अगला सवाल, अशोक के सिंह स्तंभ निम्न में से कहाँ स्थित हैं? Option A Rajgir, option B Patna, option C Vaishali, option D Gaya.
इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी vaishali. बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है गोनर शर्मा, रंजीत मिश्रा, कपिल देव शाह, सदुल्लाह पलवी, विवेक मिश्रा, अनवर करीम खान, उमेश ऋषिदेव, मोहम्मद फहीम, आरती कुमारी, प्रहलाद कुमार, राजीव कुमार, रमन कुमार, नुन्नू गोलू कुमार, कस्तूरी मिश्रा, मोहम्मद सकीर हुसैन। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, अगर सीएम नीतीश कुमार लोकसभा चुनाव लड़ते हैं तो आपके अनुसार उन्हें कहां से लड़ना चाहिए? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। Bihar के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।